अगर आपकी जो डिवाइस है आपकी जो सैंसिंग की डिवाइस है वो अगर रिस्टार्ट होते रहते ठीक है अपडेट करने के बादे यह अशा प्रॉब्लम शुरू हुआ है तो आप इस वीडियो को अंतक देखे मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कैसे यह प्रॉब्लम उसको फोलो कीजिए आपका प्रॉब्लम इफिनेटली फीक्स हो जाएगा ठीक है क्यूंकि दूस्तों यहाप पे जो अपडेट करने के बाद प्रॉब्लम आ रहा है उसको सोल्फ Это क schonsein करणा पहुत ज़रू हुरी है तो क्या सालुेशन करना चाहिए आईए मैं आपको बता देता हूँ वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके आप बेर आइकून को क्लिक करें अगर आप उनलाइन पेसा कावाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा और किसी भी के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर प्रॉब्लिम जो है ठीक है फिक्स करने का तरीका में बता देता हूँ तो आपका दोस्तों सेटि आपको सेल्क करना है अगर यह सेटिंग इनेबल है तो इसको ndra कर दे बेटरी सेवर वग्छा लंगा दो सको करके डैगा अगर जै। अगर नहीं हो रहा है तो जेनरल मेनेजमेंट पर जाएए स्ट्रोल डाउन कीजिए रिसेट पर क्लिक कीजिए और रिसेट और सेटिंग पर क्लिक करके रिसेट सेटिंग पर टेप करके मोबाइल पासवट भरके रिसेट कर डिजे क्योंकि दोस्तों अगर कोई सेटिंग की व यहाँ पर क्लिक करके मुबाइल पासवर्ड भर दे और रिसेट कर दीजिए अपने मुबाइल को तो रिसेट दोस्तों एक ऐसा सॉलुशन है जिसके मदल से आप इस प्रॉल्म को सॉल्व कर सकते ठीक है अगर दोस्तों आप जो है इंस्टेनली रिसेट नहीं करना चाते तो भी दोस्तों आप यहाँ पर क्या कर सकते आप थोरा सब मुबाइल को जो है क्लीन अप करके देखिए ठीक है मुबाइल इस पेस को क्लीन अप कीजिए बहुत सारे एप्स एह अन्यूस एप्लिकेशन से ट देखिए ठीक है स्विच आफ करके रखिए मुबाइल को और उसके बाद ओन करके आप ट्राय कर सकते तो यह सारे सोलुशन आप यहाँ पर कर सकते हैं लेकिन दोस्तों आपने अगर सारे सोलुशन ट्राय किया है फिर भी नहीं हो रहा है तो फिर आप जो है मुबाइल को फ आप अपने मुबाइल को शो करवा सकते हैं तो अगर दोस्तों अपडेट के बार ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम होते हैं अगर आटमेटिक रिश्टार्ट होते रहते हैं तो आप यह सारे चीज़ फोलो कर सकते हैं ठीक है उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको यह वीडियो पस अरूगा, थैसके रिश्ट्योतों अगर उन्योगा, तक्स वोराचिं